हेलो Class 9, आज हम चैप्टर नंबर 12 Heron's Formula के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो मैंने आपको इसी चैप्टर की एक्सरसाइज 12.1 के फर्स्ट थ्री क्वेश्चंस कराए थे, तो आज हम करेंगे Question Number 4। Question Number 4 में क्या है, find the area of a triangle two sides of which are. एक ट्रायंगल है जिसकी दो साइड आपको गिवन है। सपोज करो यही हमारा ट्रायंगल है ए बी सी, इसकी एक साइड है 18 सेंटीमीटर, एक साइड है 12 सेंटीमीटर, तीसरी साइड हमको गिवन नहीं है, बट इसका पेरीमीटर गिवन है और पेरीमीटर कितना है 42 सेंटीमीटर। तो इसका एरिया निकालना है। अब सबसे पहले सॉल्यूशन के अंदर आप क्या लिखोगे, let B C is equal to x centimetre. अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको पेरीमीटर गिवन है। पेरीमीटर क्या होता है, तीनों साइड का सम, मतलब कि ए बी प्लस में बी सी प्लस में सी ए, तीनों का सम कितना दे रखा है आपको 42। वैल्यूज रखेंगे, ए बी की वैल्यू कितनी है 18 प्लस में बी सी की वैल्यू कितनी है एक्स प्लस में सी ए की वैल्यू 12 इज इक्वल टू 42। 18 और 12 30, तो एक्स प्लस में 30 इज इक्वल टू 42। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी 42 माइनस 30 कितना 12। तो एक्स जो आपकी तीसरी साइड थी वो कितनी आ गई 12 सेंटीमीटर। अब हमको फॉर्मूले में रख के इसका एरिया निकालना है, तो area of triangle A B C कितना होगा फॉर्मूले के हिसाब से। फॉर्मूला क्या आपका Heron's formula, S into S minus A into S minus B into S minus C, और एस क्या होता है आपका पेरीमीटर का हाफ, तो एस क्या होगा 42 का हाफ, 42 का हाफ कितना 21। तो वैल्यूज रखेंगे, एस की जगह पर 21 इंटू में एस माइनस ए, मतलब 21 में से पहली साइड घटा दो आप कितना 18, उसके बाद 21 में से 12 घटाओ और 21 में से फिर कितना हो जाएगा आपका ये, ठीक है, दो बार 12 घटाना पड़ेगा। तो यहाँ से कितना आ गया देखो 21 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 9, ओके। तो उसके बाद इन सबके बनाएंगे प्राइम फैक्टर, तो 21 के प्राइम फैक्टर 3 इंटू 7 इंटू फिर 3 इंटू में फिर 3 इंटू 3 और 9 के भी 3 इंटू 3। सबके प्राइम फैक्टर बनाने के बाद आप बनाओगे पेयर, तो पेयर जो बन रहे वो 3 बन गए, 3 3 के, तो 3 बार 3 बाहर और 7 अंदर, तो कितना हो गया 27 रूट सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। ये क्या है area of triangle A B C. एक बार इसको वेरीफाई कर लेते कहीं कोई गलती तो नहीं है। देखो सबसे पहली दो साइड गिवन थी 18 और 12, ठीक है, 18 और 12 30, तो तीसरी साइड आपकी आएगी 30, ओके। अब <clears throat> यहाँ से सॉरी तीसरी साइड आपकी आई थी अट्ठारह और बारह हो गए तीस, ये दूसरी साइड है, ये दस गिवन आपको। ओके, अट्ठारह और दस कितना, अट्ठाईस, अट्ठाईस जब माइनस होगा यहाँ आएगा ट्वेंटी एट, यहाँ भी ट्वेंटी एट, तो ये कितना आएगा फोर्टीन। ठीक है, तो तीसरी जो साइड है हमारी वो कितनी आ गई, फोर्टीन। अब वैल्यूज़ में यहाँ भी आएगा फोर्टीन। ओके, इक्कीस में से चौदह गए तो कितना, सात। ठीक है, यहाँ से सात का भी एक पेयर बन जाएगा। ठीक है, तो इक्कीस का इक्कीस, तीन, नौ और ये सात, यहाँ पर दस आएगा आपका, तो इक्कीस में से दस गए ग्यारह। अब इसके पेयर बनाएंगे तो इक्कीस के हो गए सेवन इंटू थ्री, थ्री का थ्री, ग्यारह का आएगा ग्यारह। यहाँ से मैं एक बार दोबारा कर देता हूँ, देखो ट्वेंटी वन के पेयर कितने, थ्री इंटू सेवन, थ्री का थ्री, इलेवन का इलेवन और सेवन का सेवन, सभी प्राइम नंबर्स में हो गए। अब करेंगे पेयरिंग, तो सिर्फ एक तीन की पेयर बन गया और एक सात का पेयर बन गया, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू सेवन और ग्यारह अंदर, तो ये हो गया twenty one root eleven centimetre square. Okay, तो ये था solution of question number four. ध्यान से देखना इसको दोबारा में। अब करेंगे Question Number 5। Question Number 5 में एक ट्रायंगल है, उसकी साइड्स का रेशियो गिवन है आपको। कोई भी एक ट्रायंगल मान लो ए बी सी, तो जो तीनों साइड है इनका रेशियो गिवन है और रेशियो है वो आपका बारह सत्रह पच्चीस। और आपको क्या गिवन है, इस ट्रायंगल का पेरीमीटर, पेरीमीटर कितना गिवन है, फाइव फोर्टी सेंटीमीटर। तो साइड्स तो हमको नहीं पता, हम सबसे पहले मान लेंगे लेट ए से लेके बी तक वो आपकी ट्वेल्व एक्स, बी से लेके सी तक वो हमने मान ली सेवनटीन एक्स, और सी से लेके ए तक वो हमने मान ली ट्वेंटी फाइव एक्स। तीनों साइड मानने के बाद अब देखो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमारे पास तीनों साइड का सम यानी कि बारह एक्स प्लस में सेवनटीन एक्स प्लस में ट्वेंटी फाइव एक्स कितना होना चाहिए, फाइव फोर्टी गिवन हमको। इन सबको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, बारह सत्रह उनतीस पच्चीस चौवन x is equal to five forty. यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी, ये आ गई टेन। अब देखो अगर x ten है तो जो a से लेके b तक है वो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स था ना, ट्वेल्व एक्स, तो ट्वेल्व की जगह ट्वेल्व, एक्स की जगह टेन, कितना वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। बी से लेके सी तक कितना, सेवनटीन इंटू टेन यानी कि वन सेवेंटी सेंटीमीटर, और सी से लेके ए तक ट्वेंटी फाइव इंटू टेन मतलब कि टू फिफ्टी सेंटीमीटर। तीनों साइड्स की वैल्यू है और पेरीमीटर का हाफ करेंगे तो एस आ जाएगा, तो फाइव फोर्टी का हाफ कितना, टू सेवेंटी। अब एस की वैल्यू भी है, ए बी सी की वैल्यू भी है, फॉर्मूले में रखेंगे तो area of triangle A B C किसके इक्वल आएगा, S into में S minus A, S minus B, S minus C. S की वैल्यू क्या है? 270 इंटू में 270 में से हम कितना माइनस करेंगे? ए, ए की वैल्यू कितना है? 120। उसके बाद 270 में से माइनस करेंगे कितना? 170, और उसके बाद 270 में से माइनस करेंगे 250। ओके, वैल्यूज रख दी हमने ए बी सी की। उसके बाद यहाँ से देखो 270 की जगह 270 मल्टीप्लाई 270 में से 120 गया तो 150 मल्टीप्लाई 100 मल्टीप्लाई 20। अब इनके भी प्राइम फैक्टर बनाएंगे तो 270 के प्राइम फैक्टर कितने बनेंगे आपके? 3 इंटू थ्री इंटू थ्री इंटू में 2 इंटू में आपका इंटू में 5 मल्टीप्लाई 150 के प्राइम फैक्टर कितने हो जाएंगे? 3 इंटू फाइव इंटू टू इंटू फाइव। उसके बाद 100 के वो हो जाएंगे आपके 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 5 और 20 के 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 5। सबके हमने क्या कर दिए? प्राइम फैक्टर बना दिए। अब पेयरिंग करेंगे तो 3 का एक पेयर, उसके बाद एक पेयर यहाँ और कोई, ठीक है, 2 के पेयर कितने बन रहे, एक तो ये, उसके बाद 5 का एक पेयर यहाँ, फिर ये दोनों पेयर, एक ये, उसके बाद ये और ये दोनों। अब जो पेयर बन गए वो सब बाहर, 3 का एक पेयर, फिर 3 का एक पेयर, 2 का एक पेयर, 5 का एक पेयर, उसके बाद फिर 5 का पेयर, 2 का पेयर, फिर 5 के पेयर और एक 2 का पेयर। ठीक है, अब इन सब की मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह, अठारह की जब 5 से करेंगे तो 90, साढ़े चार सौ, नौ सौ, नौ सौ की 10 से करेंगे तो कितना आ जाएगा? 9000। तो इस ट्रायंगल का जो एरिया आ गया वो कितना आ गया? 9000 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, ये था solution of question number 5। अब करेंगे इसका Question Number 6। Question Number 6 में क्या है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसकी दो साइड इक्वल हो। हमने मान लिया ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। इसमें आपको गिवन क्या है, जो इक्वल साइड्स है वो दोनों 12-12 सेंटीमीटर की है। थर्ड साइड गिवन नहीं है, बट पेरीमीटर कितना गिवन है, 30 सेंटीमीटर। ओके, तो सबसे पहले इसका एरिया निकालने के लिए हम साइड को मान लेंगे, बी से लेके सी तक की साइड को मान लिया हमने एक्स सेंटीमीटर। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तीनों साइड का सम कितना होना चाहिए, 30। पेरीमीटर है हमारा, तो ये कितना हो गया 24 प्लस में x is equal to 30। X की वैल्यू कितनी आएगी, 30 माइनस 24, मतलब कि 6। एक्स की वैल्यू आ गई 6 सेंटीमीटर। तो तीनों साइड आ गई हमारे पास, ये हो गया 6 सेंटीमीटर। अब एरिया ऑफ ए बी सी जो ट्रायंगल है उसका कैसे निकलेगा, Heron's formula. Heron's formula S into S minus A, S minus B, S minus C.
एस की वैल्यू क्या होगा, पेरीमीटर का हाफ, यानी कि 15 सेंटीमीटर, पेरीमीटर का हाफ किया तो वैल्यूज रखेंगे इसके अंदर। एस की जगह 15 इंटू में 15 माइनस 12, 15 माइनस 6, उसके बाद 15 माइनस 12, तीनों साइड्स की वैल्यू रखी। अब फैक्टर्स आगे क्या बनेंगे, 15 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 9 मल्टीप्लाई 12, इसके भी सॉरी यहाँ 3 आएगा। इसके बाद अब इसके प्राइम फैक्टर बनाएंगे, 15 के हो गए 3 इंटू फाइव इंटू में 3 इंटू में 9 के हो गए 3 इंटू थ्री और 3 का 3, पेयर बना दिए। तो यहाँ से अब कितना हो जाएगा आगे देखो, ये हो गया 3 और 3 का एक पेयर बाहर 3, उसके बाद इन दोनों 3 का भी ये बाहर, अंदर बचेगा कितना 5 इंटू थ्री। ओके, ये हो गया 9 रूट में 15 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो गाइज ये था solution of question number 4, 5 and 6 of exercise 12.1। अब इस चैप्टर में आपको सिर्फ इतना ही करना है, आपका जो ये सेशन है 2020 टू 21 वाले सेशन में, और आपको अब इसमें कोई भी डाउट रहे तो आप पूछ सकते हो। Okay, thank you.